तो दोस्तो नमस्कार Profit Guru Channel में एक बान नए मार्केट अपडीट की साथ आप लोगों का स्वागत कहता हूँ तो दोस्तो स्टॉक मार्केट का एक दिगज स्टॉक ठीके जिसमें बहुततर परसंट की डिलेवरी हमें आद देखने को मिल रही है यह एफ़र्ट करती है दोस्तो बहुततर परसंट की डिलेवरी ठीके साथ में बहुत बड़ा अपग्रेट रेटिंग आया है साथ में टार्गेट भी बहुत अच्छा देखने को मिला है तो जानते हैं वो कौन सा स्टॉक है किस इंडेस्ट्री में काम करता है क्या फाइनिशिल कंडिशन है और क्या EPS देखने को मिल रहा है तो चलिए फटाक से वीडियो को स्टार्ट करते हैं वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को एक और चीज में बोलूँगा नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तो आप लोगों के लिए नाम चलता है मार्केट में ठीके तो आप इतनी से चीज देखे समझ जाओ को कि इस टॉक कोन सा है ठीके नई भी तो आगे तो हम आप लोगों को बताने वाले हैं अब देखे एनसी बीएसी दोनों ही एक्सेंज पर लिश्टेट मिलेगा कंपनी का मार्केट के पर आप देख सकते हो 14,241 करोड का पी एनिंग रेश्यो जो वेल्यू है वो है दोस्तो तिरयान में दसमलो 8 का रिटर्न अन इक्विटी के अगर मैं बात करता हूं दोस्तो तो 45.9 परसेंट बहुत ही खतरनाक रिटर्न अन इंप्लोई 49.2 परसेंट बुग वेल्यू 135 रुपे करेंट मार्केट प्राइज आप देख सकते हो साथ में 52 काई 52 कालो देख सकते हो और यह फेस वेल्यू देख सकते हो 10 रुपे पेर शेर के साब से देखने को मिल रही है उसे के साथ साथ देखेंगे कंपणी की कुछ अच्छी कॉलिटी तो कंपणी दोस्तों बोल रही है कि मेरे आने वाले जो कॉर्टस रिजेल्ट है वो अच्छे रहने वाले ठीक हैं कंपणी का जो एक्विटी टेक रिकॉर्ड है वो तीन साल में बहुती boost हमें देखने को मिलाए इसके कारण ही दोस्तों shareholder को बहुत अच्छा मुनाफ़ा देखने को मिल रहा है अगर कुछ negative quality देखें तो देखें एक expected वाला profit निकालता है ये company लेकिन dividend का payout नहीं करता तो ये ऐसा कुछ negative quality है ठीक है last quarter में promoters ने हिस्सेदारी कम की थी ठीक है उसके बाद अगर देखें तो company क्या करती है अपने business में other income included करती है तो येसा कुछ negative और ऐसा कुछ positive quality हमें company के अंदर देखने को मिल रहा है साथ में अगर हम देखने कॉटल इरजेल कॉटल इरजेल पर अगर हम focus करते है तो यहाँ पर आप देख सकते हो सितंबर 2018 से लेके दोस्तों आप एक काम करिए आप देखेंगे आप देखेंगे ना तो company क्या कर रही है एक दाइरे में sales कर रही है ठीक है एक दाइरे में क्योंकि यहाँ पर pandemic आता है ठीक है देन उसके बात देखिए कितना खतरनाक moment हमें देखने को मिलता है मतलब company ऐसा था कि corona हो सकता है इसके लिए golden opportunity लेके आया हो यह हमें देखने को मिले का आगे साथ जो update है उसमें साथ दे देखेंगे यह quarter pandemic वाला ठीक है एक range में profit और अब यह देखिए मतलब profit में भी बड़ोतरी EPS आप देख सकते हैं और यह EPS देखिए मतलब दोस्तों बहुती खतरनाक तरीके से जो company का momentum है वो pandemic के बाद बदला है ठीक है क्यों बदला है यह भी हम बताने वाले है अब देखे profit and loss पूरे salver को अगर देखते हैं ठीक है तो March 2018 से आप अगर देखेंगे तो पूरे salver में इतना sales था 19 में पूरे salver में इतना था 20 में पूरे salver में इतना था ठीक है March 21 में पूरे salver में इतना था हर साल company का जो sales growth है वो क्या हो रहा है दोस्तो improvement होती जा रहा है हमारे लिए तो यह बहुत अच्छी बात देखने को मिल रही है साथ मैं अगर में बात करता हूं net profit net profit भी देखिए ठीक है कितना शांदारे EPS देखिए आज यह profit देखिए कहां आ गया पूरे salver का और EPS देखिए कहां आ गया तो है ना एकदम जोड़दार company क्योंकि momentum दोस्तों हमें य लेगा ठीक है आज वोई शिर देखिए यहां पर कितना कमा कि दिर आए आगे मान लिए जिए दो से तीन साल बाद यह 100 रूपे कूद गया तो शेर का प्राइस आज 6,000 है तो वो सकता है कल 10,000 देखने को मिले तो यही momentum दोस्तों original rate आ है ठीक है shareholder pattern के अगर मैं बात करता देखिए उनको कुछ न कुछ quality यहां पर दिख रहे होगी तो अभी दोस्तों क्या कर रहे है हम अपनी जो stay के वो बढ़ाते जा रहे है और profit लेते जा रहे है तो मज़ेदार बात यही है दोस्तों ठीक है तो जरूर आप इसमें एक बड़िया सा investment कर सकते हो क्यों कर सकते हो दोस्तों क्योंकि जो चीज अम में आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ वो बहुत जोरदार है तो चलिए देखते हैं तो यहां पर दिखे मनी कंट्रोल की साइट के ओपर मैंने आप लोगों को लाया हूँ ठीक है हम बात करें दोस्तों affiliate इंडिया की by target price दोस्तों कितन सितंबर के दिन तो यह बहुत बड़ा एक अपने आप में target हमें देखने को मिल रहा है करेंट market price से दोस्तों बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है अब देखे नीचे अपन देखते हैं कि प्रभुदाज लीलादर जी का जो research report है वो क्या बोलना है ठीक है आप अगर देखे mobile buying the perfect channel आपने देखा 2016 में जियो आता है ठीक है पहले तो एक GB net कितना महेंगा मिलता था जब वहाँ पर उमीद लगाए जा रहे थी कि 4G data आएगा ठीक है वो कितना महेंगा रहेगा लेकिन reliance आया reliance ने उस चुछ को पूरा सस्ता कर दिया ठीक है यह बहुत बड़ा improvement था अब आप बुलोगे mobile buying से इसका क्या है और perfect channel अब आप देख रहे होंगे कि आज लगबग एक साल के अंदर अंदर अगर आप लोगों ने देखा तो public ने क्या किया है दोस्तों TV देखना बहुत कम कर दिया है क्यों क्योंकि सब घर थे और 24 गंटे वो mobile use कर रहे थे ठी बच्चे को steady करा रहा है mobile पे ठीक है उसके बाद आपको कुछ episode देखना है क्योंकि shooting तो पूरी बन थी movies पूरी बन थी ठीक है जो web series रिलीज होने वाली थी वो web series तो रिलीज हो रहे थी कहां पर OTT platform पे ठीक है like Amazon Hotstar और उसके बाद Netflix इस बहुत सरे ठीक है तो क्या हो रहा द बाल से connect हो जाती है ठीक है जो चीजह हमें देखने को मिलती तो उसका ही growth दोस्तों यहां पर बहुत अच्छा देखने को मेल रहा है आप अगर देखेंगे देखें क्या it's operation in emergency market debt have high growth in digital मतलब आगे जतना digital level बढ़ेगा उतना हमारे लिए बहुत अच्छा रहने वाला है हम पर 50% हो चुका ही है कितना 50% तो अगर माली जी यह 30% यह 50% पर पहुत जाता है हमारा देख का तो कतना बढ़िया रेवे ने दोस्तों affiliate इंडिया को मिलेगा यह आप सोच के चल सकते हो तो यह एक बहुत बड़ा और एक important point हमें देखने को मिल रहा है तो यहां पर अगर ह का performance क्या देखने को मिल रहा है लगबग आप देखिए ठीक है कि brokering firm ने तो कहा उस level का आज performance नहीं दीखा क्योंकि market में already pressure था लेकिन उतना भी नहीं गिरा जीतना हम expected कर रहे थे कि market 200 point 220 point गिरा तो इसको 100 point गिरना था नहीं गिरा दोस्तों लगबग 5,299 रुपे पे close हु गेपो ओपनिंग लिया हाई लगाया और लो देखिए 5,225 का ओल बस्त देखेंगे तो 200 point आप मान के चल सकते हो गिरावट दीखी लेकिन उसने recovery भी कर ली ठीक है volume की condition आपको हमेसा बहुत कम दीखेगी यहाँ पर आप जरूर इसमें investment करके position बनाई है क्योंकि momentum बहुत जोड़दार है देखे 52 का जो high है वो बहुत पूराना है बहुत जल्दी हाँ पर नया 52 का ही देखने को मिल सकता है तो जिसके लिए मैं आप लोगों को यही बोल रहा जो बंदा ट्रेडिंग करने आता है वो रिसर्च करता है रिसर्च में बहुत अच्छी चीज़े दीखती है बहुत अच्छी कॉलिटी देखती है तो बहुत तर परसेंट तक की delivery देखने को मिल रही है quantity 45,249 quantity के उसके साथ ही अगर आप देखेंगे company information पे तो बहुत announcement हो चुका है यह हमने आप लोगों को अपडेट किया ही था record डेट भी इसका आच चुका है दोस्तो लगबग 8 October को है ठीक है मतलब X record डेट आप मान के चल सकते हो कि 7 October को देखने को मिल रहा है यह चीज भी हमने आप लोगों को अपडेट की थी stock split भी हो जाएगा फिर भी attraction ब लास्ट पांत दिन में देखें साड़े 6% की शांदा तेजी लास्ट एक महने में साड़े 15% की तेजी उसे के साथ देखेंगे लास्ट छे महने में एक गिरावटे उपरी लेवल से मार्च से अभी तक ठीक है लास्ट एक साल में देखेंगे तो लगबग 80% की तेजी लास इसको देखिए आज 5300 के प्राज है ठीक है 6300 का लगबक 52 भी कहाई है 7100 रुपे का लगबक इसका टार्गेट है तो आप देखिए कितनी बड़ी अपोर्चुनिटी आप लोगों के सामदे है आप यहां पर दो स्टॉक भी लेके बेड़ जाओगे तो 2-4000 का प्रॉफिट आपको बैसे ही हो जाएगा ठीक है दस अजार के इंवेस्मेंट पर चाराजार का प्रॉफिट लगबक आने वाले हैं से 6 मेने में तो इस चीच को जरूर याद करिएगा दोस्तों और एफिलेट इंडिया को प्रॉपर तरीके से अपने पॉटफोलियो में रखेगा चाहे आप लोगों को खुछ से बेस्टेडी करना करें फोकस करें और कुछ भी दिक्कत आते कमेंट करें कमेंट बॉक्स में ठेक है प्रॉपर आपकी कमेंट का रिपलाए दिया जाएगा तो यह बैस्ट अपडेट है दोस्तों यह अपडेट आपको पसंद आया तो प्लेसे इस ले इसी प्रकार का अपडेट लाते रहते हैं तो ठैंक यू दोस्तो